अगर आप चैनल में नहीं है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए लाइट कमेंट शेयर और नोटिफिकिशन बेल आइकोन पर हिसकरना ना भूले जिससे आपको हमारे नए वीडियो की नोटिफिकिकिशन हमेशा आती रहेगी आज हम मोस्ट अबेटेड पैन इडिया मूवी का रिव्यू करने वाले है जिसका बेशबरी से आप सभी को इंतजार था जी हाँ सही सुना अपने हम आज रिव्यू करने वाले है और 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 इस मूवी का स्टारिंग राम चरन जुनियर एंटियार आलिया वट और अज़ेद्य अग अगरों में रिलीज हो चुके है तक्रीवन तीन गंटे से भी जादा इसका रन टाइम है और ये तीन गंटे की मूवी देखकर मैं एक वर्ड मैं अगर इसका रवी करना चाहू तो मैं बस इतना ही कहूंगा इट्स वाव और इट्स अमेजिंग मूवी ये कहानी घुमती है भीमा और सितारा मराजू के इर्दगिर्थ भीमा के कबिले से 10-12 साल के एक छोटी से बच्ची को अंगरेज जबरन दिल्ली उठा ले जाते है तब भीमा के उपर उस बच्ची को बचाने की जिम्यदारिया पड़ती है जब ये ख़बर अंगरेजों को पता चल जाती है त लेकिन एक दूसरे की असलियस से वाकिब नहीं होते हैं क्या इन दोनों दोस्तों की दोस्ती में दरार आती है जो बड़ी भव्य देवयता से परदे पर उतारने के लिए famous है बस इसी वज़े से कहानी में नायापन ना होते वे भी लेकिन जिस प्रकार से इस कहानी को दिखाया गया है प्रिजेंट किया गया है वो देखते वे आपको ये तीन गंटे कब कतम होगे बिल्कुल भी पताने चले अगर बात करें परफॉर्मन वाइस तो जुनियर एंटेर और राम चरन असल में इस मूवी की जान है क्योंकि ये सारी कहानी इन दोनों की इर्दगिर्द गुमती है वैसे ही उनका परफॉर्मस भी उतना दमदार दिखाया गया है उनके कैरेक्टर भी बहुत अच्छे से लिखे गए है और साथ में दोनों की जो केमिस्टी है वो भी बहुत लाज जाब लगती है और देखने में बहुत मजा आता है साथ में आलिया बट जिनका छोटा सा रोल है लेकिन वो इंप्रेसिव नहीं लगती क्योंकि उनके पास इतना स्क्रिन प्रेसेंस भी नहीं था और साथ में अजय दोगन का जो एक कैमियो है जो इंपोर्टन कैरेक्टर है लेकिन उतना इंप्रेसिव भी नहीं लगती इस मुवी के VFX and Cinematography एक नंबर इतनी जबर्दस्त है जो आपको एक ऐसा अधबुत Cinematic Experience देंगी उनके सेट्स हो चाहिए उनके सराउंडिंग वो इतने डिलेट फूल टुवाश लगते है जो अगर आप उसको 3D में देखेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा मजाएगा यह मुवी एक मसाला इंटेटेनर है और इस मुवी में एक्शन जो शूट किये गहे है कोरियोग्राफ किये वह इतने जबर्दस्त है कि आपको देखकर गुज बंपाएंगे जहाँ पर राम और भीम दोनों मिलकर एक बच्ची को बचाते वो सीन चाहे उसके बाद में अंग्रेजो की पार्टी में जब उस लड़की को बचाने के लिए भीम जाता है तब वहाँ पर उसकी एंटी जो बताई है वो इतनी जबर्दस्त है कि आप वो देखकर आप ताली बचाओगे आप चिला होगे और आप सिटी बचाने पर मजबूर हो जागे इसके बाद में क्लाइमेक्स में जहां पर रामचरन का जो एक्शन स्थीन बताया है वो इतना लाजवाब है वो जो आपको पूरी मूवी में पकड़ बनाने में मज़ूर कर देते हैं इस मूवी के क्लाइमेक्स में एक एक्शन सिक्में से जहां पर राम चरन को भगवान राम के आवतार में दिखाया गया है। जब वो आवतार सामने आता है और जब वो एक्शन सामने होता है वो देखकर रॉंग टेकड़े हो जाए। आईग्राउंड स्कोर इस आउटस्टेंडिंग जो कहानी में जान लाता है और सिनेग्रमेटरफी और एडिटिंग इस कदर लाजवाब है जो आपको एक अदबुत सिनेमेटरफी एक्सपिरियंस देदीगी। अगर गानों के बारे में बात की जाए तो इस मूवी में नाचो नाचो सौंग देखने लाएक है जिस तरह से उस गाने को कोरियोग्रॉफ किया है और उस साथ में राम चरन और जुनियर एंटेयार ने जो डांस मूव दिखा है वो डांस मूव देखकर परदे पर आग तो देर किस बात किये जाए अपने फ्रेंड्स और फामिली के साथ में ये मूवी देखिए और एंजाय करिए और मुझे कमेंड बॉक्स में बताना ना बोले कि आपको ये मूवी कैसे लगिए तब तक हाथ दोते रहे है सोचल डिस्टेंसिंग बनाते रहे है और अपना ख